ओम सिरी गनेशायनम दोस्तो एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 14 जुलाई सुक्रवार के रासी फलक के बारे में कीह दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पर पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगो से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंस सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा करक राशी वालों के लिए सुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों परिवार से आज अच्छे संबंद होने की संभावना बन रही है गहरी रूचेत्रों में आज आपको विकास देखने को मिल सकता है तता घर परिवार में सब के साथ आपसी समंजस बहतर होने की संभावना बन रही है आपके द्वारा किये गए कारों से आज आपको अच्छी सफलता तथा परिवार में आपका सम्मान प्राप्त हो सकता है आज आप सब के प्रती आस्था रखने के साथ साथ सब का सयोग करने की कोशिस करें दोस्तों साति सात आज आप बहार की गति विदियों पर अपना ध्यान अधिक केंद रित करें तथा आयोजनाबत तरीके से अपने कारों को संपन करें आपको अपने प्रेतनों में सफलता अच्छी प्राप्त होगी तथा आये के साधन भी आपके लिए काफी मजबूत होंगे प्रॉपर्टी संबंदित किसी प्रिकार का कार्य करने के लिए आज का दिन उत्तम है घर के रखरखाव संबंदित आज सौपिंग भी हो सकती है आज कल आप अपनी दिन्चरिया में जो परिवर्टन ला रहे हैं उससे आपके स्वास्त तथा पर्सनल्टी में बहुत अच्छा सुधार आएगा घर के नवीनी करण या सुधार जैसी योजनाएं आज बनेंगी आज किसी वास्तु विद के साथ अवस्य विचार विमर्स करें साथी प्रते कार्य को करने से पहले बजट बनाना आपके लिए अतियावशक है आज दूसरों के काम में अधिक ध्यान देने के अबेक्छा अपने व्यक्तिकत काररों पर अधिक ध्यान केंदरित करें बच्चों की तरफ से चली आ रही समस्या का आज हल मिलने से राहत भरी इस्तिती रहेगी धर्म कर्म तथा समाज से भी संस्थाओं में आज आपकी विसेश रूची रहेगी इसकी वज़े से आप सम्मानित भी होंगे विध्यारतियों को भी पिछले कुछ समय से चली आरे परिसानियों से राहत मिलेगी बुजरुगों का सम्मान वे आदर आप अवश्य बना कर रखें उनका आशिरवाद वैश्योग आपके लिए भग्य उदे का निर्मान करेगा घर में कोई धर्मिक कार रहे आज संपन हो सकता है जिससे घर में शकारतमक उरजा का वास होगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आप के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों आज ज़ादा से ज़ादा विवादों से दूर रहने का आप प्रियतन करें सावधानी रखते हुए किसी भी कार रेको करें अपने आप पर भरोसा करते हुए आर्थिक लेंदिन में सावधा नी रखें कभी कभी आपकी लापरभाई की वज़े से कुछ उपलब्दियां हाथ से निकल सकती है जिसकी वज़े से सुभाब में भी एकरण ही गुस्सा वे चिर्चना पन रह सकता है अपना आत्म विश्वास उर्जा बनाकर रखना जरूरी है साते साथ विध्यार्तियों का भी ध्यान अपनी पढ़ाई पर केंदरित नहीं हो पाएगा जिसकी वज़े से दिक्कतें आ सकती है कोई पुरानी नकार अत्मक बात दोबारा उठने से नजदी की रिष्टिदारों के साथ संबंध खराब होने की आशंका भी आज लग रही है दोस्तो अपने संबान की देखवाल आप श्वैम करें चोरी होने अत्वा खोने की संभावना आज लग रही है प्रॉपर्टी के चक्कर में किसी नजदी की रिष्टिदार अत्वा भाई के साथ कोई कहा सुनी होने की भी आज आसंका है थोड़ा साथदान रहें साथी साथ कोई भी उपलबदी आज मिलने पर तुरंती ही उस कार्रे को करें जादा सोच विचार करने से समय हाथ से निकल सकता है साथी किसी अंजान व्यक्ति की बातों में आकर आज आप अपना नुकसान कर सकते हैं थोड़ा साथध्यान रहें दोस्तो ध्यान रहें कि आज घर्चों की भी अधिकता रहेगी साथी साथ किसी पडोसी के साथ ही इसी बात को लेकर कहा सुनी भी हो सकती है करूद की अपेक्छा सांती पूर्ण तरीके से मामला सुल जाएं दोस्तो स्वयभाब में धहरें वे नर्मी बना कर आप रखें जल्दबाजी आपके और आपके परिवार के लिए नुकसान दायक सावित हो सकती है जिससे घर का माहूल भी नकारात्मक हो सकता है थोड़ा सावधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली है दोस्तो आज प्रेम संबंदों को लेकर कुछ नया माहूल आपको देखने को मिल सकता है दोस्तो साथी साथ आपके कारों में जीवन साथी का सयोग आपके लिए लाबदायक रहेगा तथा आपके संबंदों में मधूरता रहेगी घर का वातावरन संतुलित बनाए रखने के लिए आपको अपने वैवार में संतुलन बना कर रखना अती आवशक है दोस्तो वैवायत जीवन आज शुक में रहेगा प्रेम संबंदों को मर्यादित बना कर रखना अती आवशक है दोस्तो साथिसाथ विस्तता के बापजूद कुछ समय परिवार वालों के साथ मनोरंजन वे आमोद प्रमोद में व्यतित करें इस से सभी को प्रसंद ता मिलेगी दोस्तो बात कर लेते हैं अज आपका वेवशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारे छित्र में आज आपको सफलता मिलेगी और कारोबार विस्तार की आज आप नई योजनाई बनाएंगे प्रॉपर्टी में भी आज आप निवेस कर सकते हैं जो भविश्य के लिए आपके लिए काफी लाबदायक रहेगा दोस्तो साति सात कारे छित्र में सहयोगियों और कर्मचारियों पर अधिक विश्वास ना करके सभी निर्णे आप स्वैम ही लें क्योंकि किसी अन्य की सला आपके लिए नुकसान का कारण बन सकती है वविश्यक छित्र में सभी काम आज सुचारों रूप से चलते रहेंगे जिसकी वज़े से आप अपने लिए कुछ समय भी निकाल पाएंगे साथ साथ नोकरे पेसा वाले व्यक्तियों का भी आज कोई टारगेट हांसिल हो सकता है जिसकी वज़े से आपका बौस या उच्छ अधिकारी आपके लिए कुछ उपलब्दियां प्रदान कर सकते हैं जिसकी वज़े से आपका मन बहुती प्रसन रहेगा विध्यार्तियों के लिए भी समय आज का बहुती अच्छ रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो आज स्वास्थ को लेकर आपके लिए इस्तितियां काफी सामाने रहने वाली है आज किसी तरह की कोई स्वास्थ सम्मंदित समस्या उत्पन होने की कोई संभावना नहीं है आज आपका स्वास्थ बहुत अच्छा रहेगा जिसके वज़े से आप अपने आपको तनाव मुक्त और काफी उर्जावान महसूस करेंगे दोस्तो साती सात अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्थ रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश होपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत रहोने के बाद अपने स्रधा के अनुसार अपने सामर्थ के अनुसार सफेद रंग की वस्तुएं और सफेद रंग के खाद्य प्रधार्तों का दान गरीबों में मा लक्षमी का समर्ण करते हुए अवश्य करें या दोस्तो इस प्रेकार दान करने से मा लक्षमी आपसे बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगी जो भी आपके जीवन में धन सम्मंदित परिशन्य चल रही हैं समस्त परिशन्यों कंत करेंगी और आपको ऐसा करने से धन सुक्संपत्ति की सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैमा लक्षमी अवश्चा लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद